तीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने बुधवार को श्री लंका के खिलाफ दूसरे वंडे में दोहरा शा तक जड़कर मोहाली के दर्शकों को अपना दिवाना बना लिया मगर मैच में जब टीम इंडिया फील्ड इंड करने आई तो एक ऐसा वाक्या देखने को मिला जिसने साबित कर दिया कि फैन फॉलोइंग में एमेज धुनिय भी अववल है दोस्तों यदि आप भी महिंदर सिंग धुनी के फैन हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना श्री लंका को 393 रंका लक्ष देने के बाद तीम इंडिया जब फील्ड इंड कर रही थी तब एक फैन सिक्योरिटी तोड़कर पूर्व भारतिय कपतान एमेज धुनी के पास जा पहुंचा इस फैन ने धुनी के पैर चुने की कोशिश की फिर धुनी ने वो रूप दिखाया जिसके लिए वो जाने जाते हैं उन्होंने अपने फैन को निराश नहीं किया और पैर चुने दिये इसके बाद दोनों के बीच कुछ बातचीत होती हुई भी दिखी यह पहला मौका नहीं है जब धुनी की फैन फॉलोइंग इस प्रकार देखने को मिली हो इससे पहले जनवरी में जब एमिस धुनी इंगलेंट के खिलाफ मुंबई के ब्रेबुन स्टेडियम में इंगलेंट के खिलाफ वाम अप मैच खेल रहे थे तब बल्लेबाजी करते समय एक शक्स मैदान में आ गया और उनके पैर चुकर लोटा बता दे कि उस मैच में धुनी आखिरी बार कप्तानी कर रहे थे वैसे बता दे कि टीम इंडिया के पूर्व कप्ताने में इस धुनी 36 साल की उमर में दुनिया के सबसे फित खिलाडी माने जाते हैं मोहाली वंडे मैच से पहले उन्होंने 100 मीटर रेस में 24 साल के युवा और राउंडा होदिक पंड्या को पच्छार दिया